जंगल में सभी जानवर मिलजुल कर रहते थे। उसी जंगल में एक पहुत खना पेड़ भी था। सभी जानवर उस पेड़ से दूर ही रहते थे। क्यूंकि उन सब का मानना था कि उस पेड़ पर भूत रहता है। एक दिन जंगल में भालू आया और वे रहने के लिए जगा डूणने लगा। मैं इस जंगल में तो आ गया, मगर अपनी गुफा कहा बनाऊं। तभी भालू को वो भूतिय पेड़ दिखता है। यह जगा थोड़ी डरावनी रखती है, पर यहाँ शान्ती बहुत है, मुझे अपनी गुफा यही बनानी चाहिए। भालू उस पेड़ के नीचे पहुचता ही है, कि तभी वहाँ बंदर और हाथी आ जाते हैं, और भालू को वहाँ अकेला देखकर बंदर बोलता है। गुफा नहीं बना सकते, यह जगे सुरक्षित नहीं है। बनाता है, जिस पेड़ पर बंदर रहता था। भालू निश्चिंद होकर वहाँ रहने लगता है। एक दिन भालू जंगल में घूमने के लिए निकलता है। घूमते घूमते वो उसी पेड़ के नीचे जा पहुचता है। अगर इस पेड़ पर भूत रहता है, तो वह मुझे इतने दिन से दिखाई क्यों नहीं दिया। मुझे लगता है यहां जरूर कुछ गड़बड है। भालू के ऐसा कहते ही पेड़ के उपर से आवाज आती है। तुम यहां आ तो गए हो, लेकिन जा नहीं पाओगे। मैं तुम्हें खा जाऊंगा। कौन है यहां। मैं इस पेड़ पर रहने वाला भूत हूँ। भालू डर कर वहां से भाग जाता है। भूत, भूत, भागो, भागो। अपनी गुफा में पहुँचकर भालू बंदर को बुलाता है। अरे भाई, क्या हुआ, क्यों चिलना रहे हो। बंदर भाई, मैंने अभी भूत देखा, वही उस पेड़ की नीचे। क्या, भूत? मैंने तुम्हें वहां अकेले जाने से मना किया था। तुम अभी इस जंगल में नए हो, और वो भूत तो बहुत खतरनाक है। उसने पहले भी कई जानवरों को नुकसान पहुचाया है। मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी। आज के बाद मैं कभी भी वहां अकेला नहीं जाऊंगा। भालू अब उस पेड़ के पास कभी अकेला नहीं जाता था। एक दिन भालू को जंगल में एक गोरिला दिखता है। लगता है ये गोरिला जंगल में नया आया है। वरना आज से पहले तो मैंने इसे कभी नहीं देखा। भालू उसके पीछे चल पड़ता है। कुछ दूर जाने के बाद भालू देखता है कि गोरिला उसी पेड़ पर चड़ जाता है जिस पेड़ पर भूत रहता है ये देखकर भालू बंदर के पास जाता है बंदर भाई, मैंने अभी अभी ये गोरिले को भूत वाले पेड़ पर चड़ते हुए देखा शायद वह इस जंगल में नया है पर गोरिला को तो उसकी दुष्टता के कारण काफी समय पहले इस जंगल से निकाल दिया गया था तो फिर वो जंगल में क्या कर रहा है और उस भूत वाले पेड़ पर क्यों चड़ गया क्या वो नहीं जानता कि उस पेड़ पर भूत रहता है बंदर सोच में पढ़ जाता है वे समझ जाता है कि पेड़ के भूत के पीछे कोई गहरा रास चुपा है पंदर रात को भूतिया पेड़ के पास ही एक पेड़ पर चड़कर छुपकर चिलाता है अरे वाह पूत दिनों के बाद किसी गोरीले की कुछबू आ रही है आज तो पेड़ भर कर खाऊंगा और यह गोरीला तुम मुझे देख भी नहीं सकता क्योंकि मैं तो भूत हूँ गोरीला ये सब सुनकर डर जाता है वे सभी जंगल की जानवरों को इकठा करता है फिर वे उन्हें सारी बात बताता है बंदर अभी भी उसी तरह से चिला रहा होता है आज तो मैं गोरीले का मास खाकर ही पेड़ भरूँगा पर भूत तो इस पेड़ पर रहता था फिर अवाज उस पेड़ से कैसे आ रही है माहराज पेड़ पर कोई भूत नहीं रहता आपने मुझे जंगल से निकाल दिया था इसलिए मैं इस पेड़ पर आप सबसे छुपकर रहता था सभी जानवरों को मैंने ही भूत बन कर डराया था जिससे कोई मुझे देख ना सके लेकिन अब यहां सच मुझ का भूत आ गया है ये सब सुनते ही बंदन नीचे आता है और सब को बताता है यहां कोई भूत भूत नहीं रहता पेड़ पर रहने वाले भूत का सच सामने लाने के लिए ही मैं भूत बन कर इसे डरा रहा था ठीक वैसे ही जैसे इसने हम सब को डराया था गुरिले का जूत पकड़ा जाता है और उसे जंगल से बाहर निकाल दिया जाता है इस तरहां सभी जानवरों को भूतिया पेड़ से छुटकारा मिल जाता है और वैसे खुशी से बिना डरे जंगल में रहने लगते हैं